Hello student, welcome to our YouTube channel. तो जैसा कि हमने फर्स्ट चैप्टर का very short type question complete कर लिया था, आज हम शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस लेके आए हैं। तो हमारा फर्स्ट नंबर जो क्वेश्चंस है, कोएसरवेट मॉडल को कब और किसने प्रतिपादित किया था, यानी who propose the coacervate model. A I Oparin ने 1920 ईस्वी में कोएसरवेट मॉडल को प्रस्तुत किया था। ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन हमारे पास जो है वो ये है कि कार्बनिक कर्म विकास किसे कहते हैं, यानी व्हाट इज ऑर्गेनिक एवोल्यूशन. जैविक आबादी के अनुवांशिक लक्षणों के पीढ़ी दर पीढ़ी परिवर्तन को ही हम लोग कार्बनिक कर्म विकास कहते हैं, यानी the process by which changes in the genetic composition of population of organisms occur in the response to environmental changes, इसको ही हम लोग कार्बनिक कर्म विकास कहा जाता है। थर्ड नंबर जो क्वेश्चन है हमारे पास कि जीन स्थानांतरण से आप क्या समझते हैं, यानी what do you mean by gene migration. Gene migration यानी विशेष प्रजाति कुछ जीनों का जो लोप हो जाते थे और फिर नए जीन बनते थे, उन नए जीनों को फिर जब दूसरे किसी स्थानीय प्रजाति के साथ उनका मिलन होता था तो एक फिर नया पूल इकट्ठे होता था, तो उसको हम लोग जीन स्थानांतरण कहते हैं। व्हाट इज क्लोनिंग? क्लोनिंग क्या है? यानी क्लोनिंग का तात्पर्य होता है कि अलैंगिक विधि से एक जीव से दूसरे जीव को तैयार करना, और जो, जो उत्पादित जो क्लोन होगा वो एकदम अपने पेरेंट क्लोन के से शारीरिक और अनुवांशिक रूप से एकदम समरूप होगा। इसको मैंने इंग्लिश और हिंदी दोनों में किया है ताकि आप लोगों को बिल्कुल भी किसी प्रकार का दिक्कत ना हो। तो इंग्लिश के बच्चे भी देख सकते हैं, जो इंग्लिश वाले स्टूडेंट्स हैं, और जो हिंदी वाले हैं वो भी देख के आराम से कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद जो हमारा जो थर्ड क्वेश्चंस है, उसके बाद के सॉरी थर्ड को नहीं, उसके बाद के रिपीटेड क्वेश्चंस हमारे पास आ रहे हैं, हम लोग वैसे ही करते जाएंगे और दोनों तरह के बच्चों को कोई परेशानी नहीं होगा। ठीक है, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं कि cloning is a technique scientist use to make exact genetic copies. Exact genetic copies बनाते हैं लिविंग थिंग्स के, जैसे कि उनके जीन्स में सेल्स और टिश्यूज, इवन उनका whole animals can be cloned. इस तरह से होल एनिमल्स को भी क्लोन तैयार किया जा सकता है। ठीक है, उसके बाद हम लोग देखते हैं, आ, बहुत सारे बच्चों के होते हैं कि इंग्लिश में मैम बताइए, हिंदी में बताइए, तो मैंने कोशिश किया है। ठीक है, what is characteristics of Protista? Protista का क्या विशेषताएं हैं? तो जो इनमें सभी जीव क्या होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं, जिनमें सुगठित एवं विकसित केंद्रक भी पाया जाता है, और इनमें ऑटोट्रॉपिक और हेलोजोइक एवं अवशोषण जिसको कहा जाता है प्राकृतिक पोषण होता है। ठीक है, शैवाल और ब्रायोफाइटा में दो समानता यानी similarities between algae and bryophyta. तो शैवाल और ब्रायोफाइटा दोनों ही ऑटोट्रॉपिक होते हैं, यानी स्वपोषी होते हैं। दोनों में वास्कुलर टिश्यूज का अभाव होता है, यानी उनमें नहीं होता है। शैवाल और ब्रायोफाइटा में जो निषेचन होता है उनका क्या होता है, उन दोनों में ही उनको पानी की जरूरत यानी जल की जरूरत होती है। ठीक है, उसके बाद का क्वेश्चन है हमारे पास कि ट्यूनिक्स क्या है। ट्यूनिक्स एक मेम्ब्रेन्स होता है जो कि स्ट्रक्चर जो कवर किया रहता है, ठीक है। लार्वेसी के दो लक्षण बताइए। तो लार्वेसी जो क्लास लार्वेसी था उनके दो लक्षण ये हैं कि ये लोग ओपन ओशियन में ही रहते हैं और बिल्कुल भी near the shore in the surface water, surface water के ऊपर रहते हैं। लार्वेसी प्लांट्स प्लैंकटन को ही खाकर जीते हैं। लार्वेसी आर स्मॉल होते हैं साइज में, क्लियर सी एनिमल्स होते हैं that makes a complex net, जो अपना एक कॉम्प्लेक्स नेट बनाकर रखते हैं, ठीक है। लार्वेसी के इस तरह के लक्षण हैं। लार्वेसी क्या होते हैं? बिल्कुल भी ओपन ओशियन में ही रहते हैं, ठीक है। उसके बाद का क्वेश्चन है जिम्नोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म में दो समानताएं लिखिए, सिमिलैरिटीज दोनों में क्या-क्या होता है। तो देखिए हम लोग क्या जानते हैं कि दोनों में ही स्टीम, लीव्स और रूट्स पाए जाते हैं। दोनों में ही phloem both of है कॉम्पेनियन सेल्स, बोथ have जो संवहन होता है, both have highly evolve plants. तो इस तरह से हमने आज ये जितने क्वेश्चंस है उसको हमने कंप्लीट किया। आगे भी हम आपके लिए क्वेश्चंस विथ आंसर ले, लेते आएंगे, आपके बुक से ही है, तो अपना ध्यान से पढ़ाई करिए और ठीक से करिए ताकि आगे भी आपके एग्जाम में दिक्कत ना आए, और जो भी दिक्कत होगा हम कोशिश करेंगे कि आपको उसका आंसर प्रोवाइड करा सके। तो हमें देखते रहिए। Thank you, bye bye.